नमस्कार, आप देख रहे हैं news चौबीस, आपके साथ मैं हूं रवि ठाकुर। शुरुआत करते हैं आज की बड़ी खबर से। शराब घोटाले मामले में Kejriwal को एक बार फिर समन भेजा गया है। ED ने CM Kejriwal को सातवां नोटिस भेजा है। ED ने अब तक, आपको बता दें कि छब्बीस फरवरी को पूछताछ के लिए बुलाया। अब तक एक बार भी ED के सामने पेश नहीं हुए हैं Kejriwal. तो दिल्ली शराब घोटाले में एक बार फिर ED की टीम की तरफ से arvind kejriwal को समन भेजा गया है। एक बार भी ED के सामने arvind kejriwal, अब तक जितने भी समन भेजे गए हैं, arvind kejriwal नहीं पेश हुए हैं। यह सातवां समन है जब arvind kejriwal को भेजा गया है।
जो समन्स arvind kejriwal जी को भेजे गए हैं उनका जांच से कोई लेना देना नहीं है। उनका सिर्फ और सिर्फ आम आदमी पार्टी को और arvind kejriwal को डराने का प्रयास है, धमकाने का प्रयास है। लेकिन मैं भारतीय जनता पार्टी को एक बार फिर से बता दूं कि आम आदमी पार्टी और arvind kejriwal आपके गैर कानूनी समन से डरने वाली नहीं है। हम डट कर चाहे चंडीगढ़ के मेयर चुनाव से देश के संसद के चुनाव तक, जहां जहां पर भारतीय जनता पार्टी लोकतंत्र को कमजोर करने की कोशिश करेगी, देश के संविधान को कमजोर करने की कोशिश करेगी, तो चाहे वो चंडीगढ़ का मेयर का चुनाव हो, चाहे वो देश के संसद का चुनाव हो, हम भारतीय जनता पार्टी का डटकर मुकाबला करेंगे और भारतीय जनता पार्टी को लोकतांत्रिक तरीके से हरा के रहेंगे।
चलिए इस खबर पर और ज्यादा जानकारी के लिए सीधा रुख करते हैं मेरे सहयोगी दिव्या का। दिव्या, एक और समन, क्या arvind kejriwal पेश होंगे? यह सवाल अभी भी बना हुआ है। चलिए मेरे सहयोगी दिव्या हमारे साथ बनी हुई है, दोबारा हम उनके साथ संपर्क साधने की कोशिश करेंगे। आपको बता दें कि arvind kejriwal को ED की तरफ से सातवां समन भेजा गया है। दिल्ली शराब घोटाले में यह समन भेजा गया है। अब तक जितने भी समन भेजे गए, यानी इससे पहले जो छह समन भेजे गए थे, उनका जवाब और ना ही arvind kejriwal ED के सामने पेश हुए थे। ये मामला कोर्ट भी पहुंचा था, राउज एवेन्यू कोर्ट ED की टीम पहुंची थी और उसके बाद कोर्ट ने आदेश दिए थे कि arvind kejriwal को पेश होना चाहिए। अब ये सातवां समन ED की तरफ से arvind kejriwal को भेजा गया है, जिसमें arvind kejriwal को एक बार फिर ED की टीम के सामने पेश होना होगा। लेकिन अभी तक इस पूरे मामले में arvind kejriwal ED की टीम से दूर ही नजर आ रहे हैं और उनके सामने एक बार भी सवाल जवाब के लिए पेश नहीं हुए हैं।
चलिए इस खबर पर और ज्यादा जानकारी के लिए सीधा रुख करते हैं मेरी सहयोगी दिव्या अग्रवाल का। दिव्या, लगभग अब सातवां समन है, छह बार भी समन आए, मामला अदालत भी गया, लेकिन arvind kejriwal पेश नहीं हो रहे ED की ED के सामने। अब उम्मीद है क्योंकि अब कोर्ट की तरफ से भी कहा गया है, तो इस बार ये जो समन आया है इसका क्या जवाब देंगे arvind kejriwal?
देखिए, साफ तौर पर जो ED के सम्मन है वो पूरी तरीके से निराधार है और असंवैधानिक है। यही हर बार आम आदमी पार्टी के तमाम नेताओं द्वारा कहा जा रहा है और दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal द्वारा कहा जा रहा है। अब सोचने वाली बात यह है कि जब ED खुद कोर्ट का रुख कर चुकी है, चूंकि arvind kejriwal लगातार ED के सम्मन का जवाब नहीं दे रहे थे और ED की याचिका पर ही कोर्ट ने सुनवाई भी की और arvind kejriwal उसमें वर्चुअली प्रेजेंट भी हुए। उन्होंने कहा कि चूंकि उस समय दिल्ली विधानसभा का सत्र चल रहा था और विश्वास प्रस्ताव arvind kejriwal के द्वारा पेश किया गया था, साफ तौर पर उनका ये कहना था कि बीजेपी आम आदमी पार्टी के विधायकों को खरीदना चाहती है और इसलिए आम आदमी पार्टी ये दिखाना चाहती है कि आम आदमी पार्टी का कोई भी विधायक खरीद जिस तरीके से खरीद फरोख्त की जा रही है उसके चक्कर में नहीं आने वाला है। तो उस विश्वास प्रस्ताव के चलते arvind kejriwal कोर्ट की सुनवाई में पेश नहीं हो पाए थे और कोर्ट में ये दलील arvind kejriwal के वकील द्वारा दी गई थी कि ऐसी तारीख दी जाए क्योंकि मार्च के पहले हफ्ते तक विधानसभा सत्र शुरू जारी रहेगा, ऐसे में ऐसी तारीख दी जाए जिससे कि arvind kejriwal फिजिकली प्रेजेंट हो सके। इसीलिए कोर्ट ने जो अगली तारीख है वो सोलह मार्च मुकर्रर की। अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि ED अब सम्मन क्यों भेज रही है और जो हम यहाँ पर सवाल खड़ा कर रहे हैं वो ही आम आदमी पार्टी की तरफ से भी कुछ ही देर में शायद आएगा जवाब बनके कि आखिर ED के सम्मन के पीछे मकसद क्या है, मंशा क्या है। साफ तौर पर राजनीतिक मंशा के चलते ही ED arvind kejriwal को लगातार सम्मन भेज रही है, क्योंकि जब कोर्ट अब इस पूरे मामले की सुनवाई कर रहा है, अगली तारीख भी सोलह मार्च की मुकर्रर हो चुकी है और सोलह मार्च को फिजिकली arvind kejriwal कोर्ट में पेश होंगे और उस वक्त ये जरूर वो ये दलील रखेंगे कि आखिर ED के सम्मन क्यों उनको भेजे जा रहे हैं, वो क्या एक गवाह के नाते वहां पेश हो या फिर एक आई विटनेस।
ठीक है ठीक है ठीक है दिव्या, देखना ये होगा देखना ये होगा कि अब सातवां समन है, छह समन का arvind kejriwal ने कोई जवाब नहीं दिया था, सातवें समन का arvind kejriwal की तरफ से क्या जवाब दिया जाएगा ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि एक बड़ा सस्पेंस बना हुआ कि arvind kejriwal ED के सामने कब पेश होंगे, पेश होंगे तो ED क्या गिरफ्तारी है, क्या वही होगा जो manish sisodiya का हुआ, क्या वही होगा जो संजय सिंह का हुआ, ये देखने वाली बात होगी। शुक्रिया दिव्या।